Hello guys, welcome back to my channel. अगर आप भी एक Windows 10 यूजर हैं तो गाइस आपके लैपटॉप या पीसी में ये watermark activate Windows का जरूर आ रहा होगा। क्योंकि गाइस इंडिया में जो लोग हैं इतने अमीर नहीं है कि विंडोज को अफोर्ड कर सके, बाय कर सके, इसीलिए हम लोग क्या है कि free वर्जन इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे watermark देखने को मिलता है और ये काफी इरिटेटिंग लगता है, खास करके जब हम कोई मूवीज वगैरह देख रहे हो तब ये watermark आता है तो मजा नहीं आता। वैसे तो आप यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे इस watermark को रिमूव करने का, बट गाइज उनमें से यकीन मानिए कोई ही तरीका वर्क करेगा। बट मैं जो तरीका बताता हूँ हंड्रेड परसेंट करेक्ट तरीका बताता हूँ, ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा गाइज, बिलीव मी। वैसे तो मैंने और भी वीडियोस बना रखे हैं इसके रिगार्डिंग, बट गाइज ये बिल्कुल नया तरीका है। और हाँ, एक चीज मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, इसमें हम कोई विंडोज को एक्टिवेट नहीं करेंगे, इसमें सिर्फ हम watermark को रिमूव करेंगे। अगर आप विंडोज को एक्टिवेट करना चाहते हैं watermark को रिमूव करने के साथ साथ, तो मैंने इस पे ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे how to remove Windows 10 watermark, तो सबसे पहले मेरा ही वीडियो आएगा। उन वीडियोस का मैं लिंक भी डाल दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में भी दे देंगे, वहां से भी आप देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ ये जो watermark है ये रिमूव हो जाए तो बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ। मैं हूँ Deepak Verma, let's begin the video. Guys इसके लिए आपको एक छोटा सा कोड लिखना होगा। ओके, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना है नोटपैड लिख करके एंड then इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसमें आपको एक कोड लिखना होगा। जैसे जैसे मैं लिख रहा हूँ वैसे ही आपको लिखना है। ओके, गलती जरा सा भी नहीं करना है। At the rate echo and then आपको स्पेस देना है, then लिखना है ऑफ। इसके बाद आपको इंटर बटन हिट करना है, then लिखना है task kill and then space and then forward slash and then capital F then space then forward slash and then आपको कैपिटल में I am लिखना है एंड then space देना है एंड इसके बाद लिखना है explorer dot E X E and then आपको फिर से इंटर बटन हिट करना है एंड then आपको फिर से लिखना है explorer dot E X E and then आप फिर से इंटर प्रेस करेंगे एंड then लिखना है एक्सी। ओके गाइस, तो कोड को आप ध्यान से देख लीजिए एक बार ताकि आप कोई गड़बड़ ना करें। अगर आप कोड लिखने के झंझट से बचना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट मेरी वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहां से कॉपी करके आप डायरेक्ट पेस्ट कर सकते हैं नोटपैड में। तो वो चीजें भी मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे मेरे वेबसाइट पर जाना है। तो गाइज आपको कोई भी ब्राउजर ओपन करना है एंड then यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना है डिकी फीड लिख करके और ये मेरी ही वेबसाइट है, ये ओपन हो जाएगा। गूगल पे देख सकते हैं डिकी फीड आ चुका है, तो आपको इसे ओपन करना है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे नजर आ रहा है remove Windows 10 watermark using bat file, hundred percent safe and legal. Okay, तो इसी पोस्ट को आपको ओपन करना है। अगर ये पोस्ट आपको यहाँ नहीं नजर आए तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बटन दिया गया है, यहाँ पे आप लिख करके सर्च कर सकते हैं ये जो सेंटेंस है ये। ओके, एंड then इसे ओपन करना है।
ओपन करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ कोट के अंदर टेक्स्ट दिए गए हैं। कोट के अंदर सारे टेक्स्ट को कॉपी कर लेना है एंड जस्ट नोटपैड में पेस्ट कर देना है। एंड इसका फॉर्मेटिंग गाइस आप देख लीजिए सही से, फॉर्मेटिंग इसका ऐसा ही रहना चाहिए। ओके, इधर उधर लेटर कोई नहीं रहना चाहिए, जैसे है वैसे ही लिखना है। और ना तो आपको छोटा बड़ा करना है, जैसे है वैसे ही कॉपी पेस्ट करके आपको फॉर्मेटिंग वगैरह थोड़ा कर देना है अगर इधर उधर लेटर होता है तो। एंड देन इसके बाद आपको क्या करना है, फाइल पे क्लिक करना है एंड देन आप क्लिक करेंगे सेव एज पे। Okay guys, and save as type, यहाँ से आपको चूज करना है ऑल फाइल्स और यहाँ पे आपको फाइल नेम देना है tutorials underscore buddy dot bat. Okay, तो देख सकते हैं फाइल नेम क्या देना है, tutorials underscore buddy dot bat and save as type all files करना है एंड देन इसे डेस्कटॉप पे सेव करना है। आपको देख सकते हैं इधर एनकोडिंग वगैरह में आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, एनकोडिंग को आपको UTF-8 ही रहने देना है एंड देन सेव पे क्लिक करेंगे। तो गाइज जैसे ही आप सेव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे tutorials अंडरस्कोर बडी देख सकते हैं ये एक बैट फाइल है। अब आपको क्या करना है, इस बैट फाइल को रन एज एडमिन करना है। राइट क्लिक कीजिए and then run as administrator इसको करके रन करना है। यहाँ पे आपको यस पे क्लिक करना है। तो देख सकते हैं कि टर्मिनल यहाँ पे थोड़ी देर के लिए ओपन हुआ और ऑटोमेटिक जो है क्लोज हो गया। As you can see here watermark remove नहीं हुआ है अभी। तो इसके लिए गाइस आपको सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। जैसे ही आप अपने सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर लेंगे, ये जो watermark है कम्प्लीटली रिमूव हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको एक बार रीस्टार्ट करके दिखाता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा सिस्टम रीस्टार्ट हो चुका है। जैसे ही हमने सिस्टम को रीस्टार्ट किया ये watermark चला गया। तो गाइज ये ट्रिक 100% वर्क करता है। अगर आपके भी लैपटॉप या कंप्यूटर में Windows 10 डला हुआ है और उसमें watermark आ रहा है तो आप इस तरीके का इस्तेमाल करके watermark को रिमूव कर सकते हैं। बट हाँ गाइज, ये तरीका सिर्फ watermark रिमूव करने के लिए है, इससे आपका विंडोज एक्टिवेट नहीं होगा। बट गाइज अगर आप अपने Windows 10 लैपटॉप को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो इसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उस वीडियो को आप चेकआउट कर लीजिएगा। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आई बटन में भी मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको वीडियो अगर पसंद आया हो तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और भी बहुत सारे हेल्पफुल वीडियोस हमने बना रखे हैं तो उन वीडियोस को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video guys, thanks a lot, bye bye.